Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पे लेके आए कक्षा बारहवीं जीव विज्ञान। जी हां, इस बार जो आपका सत्तर में सत्तर अंक हैं पूरा पूरा आपको कवर करना है, एक भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है, बल्कि सत्तर में सत्तर जितना भी है इसको पूरा पूरा आपको क्या करना है, कवर करना है। हर एक प्रश्न यहाँ पे आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्री पीडीएफ, जी हाँ, सबसे आज इंपॉर्टेंट है आपको पीडीएफ के लिए, तो पूरे यूट्यूब पे फ्री में पीडीएफ मिलता है SKM study टेलीग्राम पर। यूपी बोर्ड बोर्ड का SKM Telegram नंबर वन है, जिसपे तीस हजार से ज़्यादा तीस हजार ज़्यादा फ्री में नोट्स डाउनलोड करके अपना यूपी बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं। तो जाइए आप फ्री में आप डाउनलोड कीजिए, link in the description box. जाइए SKM study Telegram को ज्वाइन कीजिए और वहां से फ्री में नोट्स आप अपनी कवर कीजिए। साथ ही साथ आप हमारे website S K M study, S K M study classes, S K M study classes dot com से भी पढ़ सकते हैं। तो S K M study classes dot com इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप गूगल पे सर्च करें W W W dot S K M study dot com, W W W dot S K M study class dot com search करेंगे गूगल पे। और आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप SKM study के सब्सक्राइबर हैं तो आप जरूर जरूर सपोर्ट करेंगे और तैयारी अपनी बेहतरीन करेंगे। क्लियर है? चलिए, यहाँ पे तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपको समय मिलेगा, पूर्णांक सत्तर अंश रहने वाला है, यानी सत्तर अंक का मिलेगा, seventy marks and ninety five percent plus आपकी स्कोर करना है। अब की बार पंचानवे पार फोड़ कर लेके आना है, आप तोड़ लीजिए, दिन भर मेहनत करिए, लेकिन आपको करना है तो करना है, ठीक है ना। And you can do it, आप इसको कर सकते हैं। इस चीज़ का आप हमेशा दिमाग में भर के चलिए, कोई चीज़ आपसे छोटा नहीं है। ये सोच रहे हैं कि मुझसे ये छोटा है, हम नहीं कर सकते, तो ये गलत सोच है। आप सब कुछ कर सकते हैं, आपके अंदर करने की वो क्या है, क्षमता है, और आपको करना ही पड़ेगा। तो तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय मिलेगा, बहुत है तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय। तीन घंटे आपको प्रश्न पत्र हल करने के लिए और पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय निर्धारित किया जाएगा। तो जो पंद्रह मिनट समय आपको निर्धारित किया गया प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए, इसमें आपको अच्छे से अपने पूरे पूरे प्रश्न को पढ़ना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बहुविकल्पी प्रश्नों को कवर करेंगे, उसके बाद अति लघु उत्तरीय फिर दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की ओर बढ़ेंगे। बहुविकल्पी प्रश्न क्या है? नारियल का रेशे उत्पन्न करने वाला भाग क्या है? ऐसा कौन सा नारियल का भाग है जो कि रेशे उत्पन्न करता है? बाह्य फल भित्ति, अंतः फल भित्ति, मध्य फल भित्ति या तना तथा पत्ती। तो नारियल का रेशे उत्पन्न करने वाला जो भाग होता है वह होता है तना तथा पत्ती। तना तथा पत्ती क्या करते हैं? नारियल में रेशे उत्पन्न करने का काम करते हैं। तो नारियल का रेशे उत्पन्न करने वाला भाग कौन सा है? तना तथा पत्ती जो होता है, यह नारियल में रेशे उत्पन्न करने वाला भाग होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे, निभाग पाया जाता है। निभाग किसमें पाया जाता है? परागकण में, बीजांड में, भ्रूणपोष में या ये सभी। तो निभाग किसमें पाया जाता है? तो जो निभाग पाया जाता है वो आपका बीजांड में पाया जाता है। निभाग किसमें पाया जाता है? याद रखना, आपको सीधा बता देना है कि सर जो निभाग पाया जाता है या बीजांड में पाया जाता है। बीजांड में क्या पाया जाता है? आपका निभाग पाया जाता है। It is very important question for you and board exam. आपकी यूपी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निभाग पाया जाता है कहाँ पे? बीजांड में निभाग पाया जाता है। अगला प्रश्न है, क्या पुरुषों से संबंधित होता है? तो पुरुषों से संबंधित क्या होता है? वैक्सेक्टॉमी, गोलियां, ट्यूबेक्टॉमी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो पुरुषों से संबंधित होता है वो ट्यूबेक्टॉमी। ट्यूबेक्टॉमी किससे संबंधित होता है? आपके पुरुषों से संबंधित होता है। वैक्सेक्टॉमी और जो गोलियां होती हैं ये सभी सभी महिलाओं से संबंधित होती हैं। किससे? स्त्रियों से संबंधित होती हैं। अब ये कहेंगे सर ट्यूबेक्टॉमी और वैक्सेक्टॉमी में अंतर क्या है, ये होता क्या है? तो ट्यूबेक्टॉमी ये होता है जनन पथों में, यानी कि आप जो जनन क्रिया में भाग लेने को कम करना, यानी कि उसको ना करने के बराबर करना। यदि आप प्रेग्नेंट होने से बचना है तो आपको क्या है, ट्यूबेक्टॉमी कर दिया जाएगा, या फिर महिलाओं में वैक्सेक्टॉमी एक प्रोसेस होती कर देंगे तो वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगे या फिर ना वो कर सकते हैं। बस यही चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे, मंगोली जड़ता किसके कारण होती है? जो मंगोली जड़ता होती है किसके कारण होती है, या फिर मंगोलियन जड़ता किसके कारण होती है? लिंग गुणसूत्रों की एकल सूत्रता के कारण, इक्कीसवीं जोड़ी के अलिंग गुणसूत्रों की एकल सूत्रता के कारण, लिंग गुणसूत्रों की एकाधिसूत्रता के कारण या इक्कीसवीं जोड़ी के अलिंग सूत्रों की एकाधिसूत्रता के कारण। तो मंगोली जड़ता किसके कारण होती है? तो जो मंगोली जड़ता होती है वह होती है इक्कीसवीं जोड़ी के अलिंग सूत्रों की एकाधिसूत्रता के कारण मंगोली जड़ता नामक रोग उत्पन्न होता है। तो मंगोली जड़ता नामक रोग रोग किससे उत्पन्न होता है? इक्कीसवीं जोड़ी के अलिंग सूत्रों की एकाधिसूत्रता के कारण मंगोली जड़ता रोग उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न यहाँ पे क्या है, मानव में एबीओ रुधिर वर्गों के लिए कितने जीनोटाइप संभव हैं? दो, चार, छः या फिर आठ। तो मानव में एबीओ रुधिर वर्गों के कितने जीनोटाइप संभव है? तो कुल चार जीनोटाइप संभव है। तो मानव में एबीओ रुधिर वर्गों के लिए कितने जीनोटाइप संभव हैं? कुल चार जीनोटाइप संभव हैं। अगला यहाँ पे है, अब अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। जी हाँ, काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्न है जो कि आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में हर साल पूछे जा रहे हैं और बिल्कुल संभावित प्रश्न है, आने वाले प्रश्न है। केवल इन्हीं प्रश्नों को अगर आप तैयार कर लेते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। और ये सब प्रश्न पिछले आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है। प्रश्न क्या है, प्रतिकृति के दौरान कौन सा एंजाइम डीएनए के कटे हुए टुकड़ों को जोड़ते हैं? तो प्रतिकृति के दौरान कौन सा एंजाइम डीएनए के कटे हुए टुकड़ों को जोड़ते हैं तो लाइगेज होता है। लाइगेज क्या करता है? यह प्रतिकृति के दौरान यह एक ऐसा एंजाइम है जो डीएनए के कटे हुए टुकड़ों को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। अगला प्रश्न है, चाय उद्योग में चाय की पत्तियों का किण्वन किस सूक्ष्म जीव द्वारा होता है? तो चाय उद्योग में चाय की पत्तियों का किण्वन माइक्रोकोकस कैंडिडेंस नामक जीवाणु द्वारा किया जाता है। तो चाय उद्योग में चाय की पत्तियों का किण्वन किस सूक्ष्म जीव द्वारा किया जाता है? आपको सीधा बता देना है कि चाय उद्योग में चाय की पत्तियों का किण्वन माइक्रोकोकस कैंडिडेंस नामक जीवाणु के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पे क्या प्रश्न है? प्राथमिक तथा द्वितीयक वाहितमल उपचार के बीच मुख्य अंतर क्या है? तो प्राथमिक उपचार के दौरान जैव ऑक्सीजन मांग यानी बीओडी उच्च रहती है, जबकि द्वितीयक उपचार के दौरान यह अपेक्षाकृत क्या होती है? निम्न रहती है या फिर निम्न होती है। अब यहाँ पे लघुत्तरीय प्रश्न है, काफी महत्वपूर्ण लघुत्तरीय प्रश्न है। प्रश्न क्या है? क्या सुकेंद्र की कोशिकाओं में प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं? अपना उत्तर सही सिद्ध कीजिए। तो क्या जो सुकेंद्रित कोशिकाएं होती हैं इसमें प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं या फिर नहीं, इसको आपको राइट आंसर इसका लिखना है। तो हाँ, सुकेंद्रित कोशिकाओं में प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं। क्लियर है? कैसे मिलते हैं? सुकेंद्री सुकेंद्रकी कोशिकाओं में प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं। प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए अनुक्रम की लंबाई के निरीक्षण के बाद कार्य करता है। क्या लिखेंगे? हाँ, सुकेंद्रकी कोशिकाओं में प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं। प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए अनुक्रम की लंबाई के निरीक्षण के बाद कार्य करता है। जब यह अपना विशिष्ट पहचान अनुक्रम पा जाता है तब डीएनए से जुड़ता है तथा कुंडलनी की दोनों लड़ियों को शर्करा फास्फेट आधार स्तंभों में विशिष्ट केंद्रों पर काटता है। प्रत्येक प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए में विशिष्ट पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड अनुक्रमों को क्या करता है? पहचानता है। क्लियर है यहाँ यहाँ तक? अब यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न चालू होते हैं, काफी इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। प्रश्न क्या है? स्टेम कोशिकाओं के बारे में आप क्या जानते हैं? स्टेम कोशिकाओं के बारे में आप क्या जानते हैं और चिकित्सीय उपचार में उनकी भूमिका की समीक्षा कीजिए। तो बहुकोशिकीय जीवों की ऐसी अभिन्नित कोशिकाएं जिनमें विभाजन द्वारा उसी प्रकार की असंख्य कोशिकाएं उत्पन्न करने की क्षमता हो तथा इन कोशिकाएं विभिन्न से अन्य विशिष्ट कोशिकाएं बन सके, स्टेम कोशिकाएं कहलाती हैं। एक स्टेम कोशिकाएं अनेक प्रकार की कोशिकाएं एवं ऊतक का निर्माण करने में क्या होती हैं? सक्षम होती है। क्लियर है? और मानव में विभिन्न प्रकार के उपचार हेतु स्टेम कोशिकाओं का अत्यधिक महत्व है। इनके कुछ उपचार निम्नलिखित हैं। स्टेम कोशिकाओं के कहाँ कहाँ उपयोग किए जाते हैं? सबसे पहला हृदय रोग उपचार में, तो पेशी हृदय स्तर रोधगलन रोग के उपचार हेतु अस्थिमज्जा स्टेम कोशिकाओं का उपयोग करके हृदय पेशियों तथा अन्य हृदय पेशी कोशिकाओं एवं ऊतकों को बनाया जाता है। दूसरा, त्वचा निरूपण यानी कि स्किन ग्राफ्टिंग में आग या अम, अम्ल से झुलसी त्वचा का निरूपण त्वचा की स्टेम कोशिकाओं से तैयार त्वचा द्वारा किया जाता है। तीसरा, रुधिर कैंसर उपचार में, कार्निया प्रत्यारोपण में, बहरापन का इलाज में और गर्भनाल रक्त संग्रह करने में इत्यादि में इसका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे मैंने बायोलॉजी के ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने बताया है। प्लीज़ आपसे यही एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप बायोलॉजी में अच्छा नंबर ले आना चाहते हो तो बिल्कुल इन सभी प्रश्नों को आपको अच्छी तरीके से तैयार करना है। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर।